हेलो दोस्तों, once again very good morning to you and most welcome on physics by CP Tagaya. अब देखिए दोस्तों, इससे पहले वाले जितने भी लेक्चर्स थे हमारे प्रकाश चैप्टर से, उसमें हमने मानव नेत्र के बारे में पढ़ लिया, मानव नेत्र के जितने भी दृष्टि दोष थे, ठीक है, उनको पढ़ लिया, उनका समाधान पढ़ लिया। और उससे पहले वाले वीडियो के अंदर हमने क्या क्या चीज़ें पढ़ी थी दोस्तों, उससे पहले वाले वीडियो के अंदर हमने प्रकाश पढ़ा था, प्रकाश के बारे में परावर्तन पढ़ा था, प्रकाश का अपवर्तन पढ़ा था, ठीक है, दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब पढ़े थे और लेंस से बनने वाले प्रतिबिंब भी पढ़े थे, ठीक है, दर्पण सूत्र भी था, लेंस सूत्र भी था, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इवन सीधी बात है दोस्तों, class tenth, class twelfth, class eight, तीनों क्लास के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक सही है, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया नहीं करते हैं दोस्तों, अपन अपने सीधे टॉपिक पर आते हैं। देखिए दोस्तों, प्रिज्म होता क्या है, ठीक है। तो पहला टॉपिक है प्रिज्म के प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन। मीन्स प्रिज्म क्या होता है, एक ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है, मीन्स पारदर्शी माध्यम होता है, जिसमें प्रकाश क्या होता है, उसमें प्रवेश करता है और अपने पथ से विचलित हो जाता है, उसके बाद बाहर निकलता है, ठीक है। तो प्रिज्म दो त्रिभुजाकार आधार, कैसे आधार होते हैं दोस्तों, दो त्रिभुजाकार आधार होते हैं और तीन आयताकार पार्श्व पृष्ठ होते हैं, ठीक है। अब देखो ये जो डायग्राम दिख रहा है, इसको अपन थोड़ा थ्री डी बना के देखते हैं दोस्तों, ताकि आपको अच्छे से ये कंसेप्ट क्लियर हो जाए। प्रिज्म का अपन डायग्राम की बात करते हैं तो एक ये त्रिभुजाकार आधार इधर है, ठीक है, थोड़ा सा लाइंस वगैरह नेगलेक्ट मारना दोस्तों, ठीक है। ये दो आधार हो गए इसके, ठीक है। ये वाला फलक मिलेगा इससे, ठीक है, ये वाला फलक मिलेगा इससे और ये वाला फलक मिलेगा इससे। अब ध्यान से आप काउंट करते हो तो दो आधार हो गए इस त्रिभुजाकार, एक तो ये वाला त्रिभुज हो गया दोस्तों, ठीक है, इसको थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ मैं। एक पीछे वाला बेस हो जाएगा दोस्तों ये वाला, ठीक है। तो दो तो त्रिभुजाकार क्या हो गए इसके आधार हो गए और तीन इसके आयताकार फलक हो गए। देखिए कौन कौन से आयताकार फलक है, एक फलक ये नीचे वाला बेस हो गया दोस्तों ये वाला, ठीक है, एक फलक इस तरफ वाला है दोस्तों ये वाला, और एक फलक दूसरी तरफ होगा पीछे की तरफ, ठीक है। तो कितने फलक हो गए, आयताकार फलक हो गए तीन और दो त्रिभुजाकार आधार हो गए, ठीक है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं हम प्रिज्म कोण की। अब प्रिज्म कोण होता क्या है, प्रिज्म के जो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या बनता है, एक त्रिभुज बनता है, त्रिभुजाकार आधार होता है, और त्रिभुजाकार आधार का जो कोण होगा दोस्तों उसी को ही हम प्रिज्म कोण बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, प्रिज्म कोण, जिसको लिखा जाता है कैपिटल ए से लिखा जाता है मोस्टली, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ अगली चीज़ों की, अगली साइड में पहुंचते हैं दोस्तों। ये देखिए, अब देखिए यहाँ पे होता है विचलन कोण। अब विचलन कोण क्या होता है, देखिए सबसे पहले अपन एक सीधा सा कंसेप्ट समझते हैं। सामने एक डायग्राम दिख रहा है आपको, प्रकाश किरण, ये पी है, कौन सी किरण है, प्रकाश किरण पी। चलो इसको रोक लेते हैं अपन, प्रकाश किरण, जस्ट ए मिनट आगे, ठीक है।
ओके क्लियर हो जा भाई, तू तो क्लियर हो जा, तू बीच में क्यों कर रहा है, ठीक है। तो प्रकाश किरण P है दोस्तों, ठीक है, ये आपतित हुई, ठीक है, जैसे ही प्रिज्म के एक फलक पर आपतित होगी, एक सेकंड जस्ट मिनट, ये एक स्लाइड एक्स्ट्रा आ रखी है, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ, जस्ट ए मिनट, ये हो गई क्लियर, कंटिन्यू एडिटिंग, ओके छोड़ो, ठीक है। अब देखिए ये प्रकाश किरण P है दोस्तों, ठीक है, ये प्रिज्म के एक फलक, अब प्रिज्म क्या हो गया, इसका सामने वाला फलक ले लिया ए बी और सी। यहाँ पे अगर मैं प्रिज्म कोण की बात करूँ तो प्रिज्म कोण कहाँ होगा दोस्तों, ए बिंदु पर। ये प्रिज्म कोण है, कैसा कोण है, प्रिज्म कोण। तो पी प्रकाश किरण आई, जब फलक ए बी पर वो आपतित होगी, कौन से फलक पर दोस्तों, ए बी फलक पर, तब प्रकाश किरण क्या होगी, इसमें अपवर्तित होगी। तो यहाँ पर अपन ने एक अभिलंब बनाया दोस्तों, जिसको अपन ने किससे दर्शाया है, एन एन डैश से दर्शाया है। ये देखिए दोस्तों एन एन डैश, ये क्या है यहाँ पर, फलक ए बी के लिए अभिलंब है। और जैसा कि दोस्तों आप जानते हो अपवर्तन में क्या होता है, प्रकाश किरण अभिलंब के साथ जितना कोण बनाती है उसे हम बोलते हैं आपतन कोण, और अपवर्तित किरण अभिलंब के साथ जितना कोण बनाती है, जैसे अभिलंब को मैं थोड़ा सा ये आगे बढ़ा देता हूँ, ये अभिलंब है, ठीक है, अभिलंब के साथ में निर्गत किरण, ये जाने वाली किरण है, ये जितना कोण बनाती है उसको अपन क्या बोलते हैं दोस्तों, अपवर्तन कोण बोलते हैं। अब एक बार अपवर्तन यहाँ होगा, ठीक है, दूसरी बार अपवर्तन कहाँ होगा दोस्तों, फलक ए सी पर। ये जो फलक ए सी दिख रहा है दोस्तों, दो फलक आएंगे, ठीक है, यहाँ पे एक बार फिर अपवर्तन होगा, ठीक है, ध्यान समझना, अभी मैं स्लाइड को क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो एक बार तो अपन ये जितने भी मार्क्स अपन कर रहे हैं ये सब क्लियर हो जाएंगे। तो जब प्रकाश किरण अपवर्तित होने के बाद ये किरण यहाँ से निकली, अब ये प्रकाश किरण फलक ए सी पर आपतित होगी, इसके लिए आपतन कोण ये रहा दोस्तों, ठीक है। बाहर निकलने के बाद ये पुनः अपवर्तन का पालन करेगी और जानी तो सीधी चाहिए थी पर अभिलंब से ये दूर हो जाएगी, ठीक है। तो ये पहला माध्यम, ये हो जाएगा दूसरा माध्यम और ये हो जाएगा तीसरा माध्यम, जो कि पहला माध्यम ही है, ठीक है। मैं एक बार इसको क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। एक बार डायग्राम को ध्यान से देखिए आप, पी क्यू किरण इस पर आपतित हुई, ठीक है, आपतित होने के बाद ए बी फलक द्वारा इसका क्या हुआ दोस्तों, अपवर्तन हुआ, ये प्रकाश किरण इधर चले गई। उसके पश्चात ए सी सतह द्वारा पुनः इसका अपवर्तन हुआ और प्रकाश किरण बाहर निकल गई, जिसे हम निर्गत किरण बोलते हैं। कौन सी किरण बोलते हैं, निर्गत किरण। अब निर्गत किरण, अब यहाँ पर एक जो कंसेप्ट आया था दोस्तों, क्या फॉर्मूला आया था, डिफाइन को अपन वापस देख लेते हैं, विचलन कोण। तो देखिए दोस्तों विचलन कोण क्या होता है, ठीक है। अब ये आपतित किरण और निर्गत किरण दोनों के बीच में कितने डिग्री का विचलन हुआ है या प्रकाश किरण कितने डिग्री कोण से विचलित हुई है, तो हम आपतित प्रकाश किरण को आगे बढ़ा देंगे, जिसको अपन ने किससे दर्शाया गया दोस्तों, एच से दर्शाया है। और जो निर्गत किरण है ये तो है आपतित किरण, कौन सी किरण है दोस्तों, आपतित किरण। और ये जो लास्ट में जो बाहर निकली उसको बोलते हैं हम निर्गत किरण। तो आपतित किरण और निर्गत किरण के मध्य जितना कोण बनता है दोस्तों, ये वाला कोण देखिए थोड़ा क्लियर कर देता हूँ मैं, ये कोण जो कौन से कोण जिसको अपन नाम बोले हैं, तो नाम क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका नाम हो जाएगा कोण एच जी एस। तो कोण एच जी एस एक विचलन कोण है जो कि आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच में बनने वाला कोण होता है। ठीक है, डिफाइन देख लेते हैं दोस्तों। आपतित किरण एवं निर्गत किरण के बीच के कोण को ही विचलन कोण कहते हैं। ठीक है दोस्तों, विचलन कोण वाला कंसेप्ट कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ठीक है, और अगर फिर भी किसी को नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, अपन फिर उसका डाउट क्लियर कर देंगे, क्यों बिकॉज हम लाइव रहेंगे आपके साथ में। ठीक है, मैं बोल नहीं सकता आपका किसी का पर्टिकुलर नाम नहीं ले सकता, बट आप जो भी क्वेश्चन पुटअप करोगे उसका जवाब मैं आपको कमेंट बॉक्स में ही दे दूंगा, बिकॉज यहाँ पर लाइव चैट ऑन रहेगी दोस्तों आपके लिए। ठीक है, तो आपको दिख रहा होगा लाइव चैट ऑन है आपके लिए। ठीक है, यहाँ पे आप कमेंट कीजिए जो भी डाउट है, अदरवाइज आप मुझे वीडियो अगर बाद में देखते हो तो बाद में देखते हो तो भी कमेंट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आपको विचलन कोण अच्छे से समझ में आया। ठीक है, अगले पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं हम। तो उस अगले पॉइंट पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ कि प्रकाश क्या है। प्रकाश एक ऊर्जा है। प्रकाश में क्या होती है दोस्तों, ऊर्जा होती ही नहीं होती है, ऊर्जा होती है। ये एक ऊर्जा का रूप है, तो इसमें ऊर्जा होगी। अब जैसा कि आपको पता है कि जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो इसके वेग में परिवर्तन हो जाता है, अर्थात इसकी चाल में क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। जब चाल में परिवर्तन होता है इसका मतलब ये हुआ कि ऊर्जा का क्षय हो गया। और जैसा कि दोस्तों आपको पता होना चाहिए, कक्षा नौ में पढ़ा है आपने, कक्षा ग्यारह में पढ़ा है, क्या पढ़ा है, ऊर्जा संरक्षण का नियम। मीन्स ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। ऊर्जा का केवल एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण होता है, यानी ऊर्जा का रूपांतरण हो सकता है। ठीक है, तो ऊर्जा का रूपांतरण होगा। तो अब जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम प्रवेश करती है, इसके वेग में परिवर्तन हो जाता है। तो परिवर्तन के साथ साथ अब देखिए, अगर ये श्वेत प्रकाश है, कैसे प्रकाश है दोस्तों, श्वेत प्रकाश है। श्वेत प्रकाश मतलब वाइट लाइट है। तो वाइट लाइट जब इसमें रिफ्रैक्ट होगी, मीन्स श्वेत प्रकाश का जब अपवर्तन होगा, एक माध्यम से दूसरे माध्यम प्रकाश किरण जब प्रवेश करेगी, तो प्रवेश करने के पश्चात जो श्वेत प्रकाश है वो सात वर्णों में विभक्त हो जाएगा। कितने वर्णों में विभक्त हो जाएगा दोस्तों, सात वर्णों में विभक्त हो जाएगा, यानी प्रकाश सात वर्णों में बढ़ जाएगा। फिर ये बाहर निकलेगा तो पुनः ये सात वर्णों में विभक्त रहा और थोड़ा सा इनके बीच में जो विचलन है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा। ठीक है, यानी प्रकाश किरण फैल जाएगी। और जो सबसे ज़्यादा चाल होती है वो होती है दोस्तों लाल वर्ण की, और सबसे कम चाल होती है वो होती है वॉयलेट की, जिसे हम बैंगनी बोलते हैं। ठीक है, तो आर सबसे ऊपर होगा और वी सबसे नीचे होगा। वी मतलब वॉयलेट, वॉयलेट मतलब बैंगनी, आर मतलब रेड। ठीक है दोस्तों, समझ में आया आपको? चलो अगले पॉइंट पे चलते हैं हम। हम्म अगला पॉइंट दोस्तों, कांच के प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश का विक्षेपण। अब ये श्वेत प्रकाश का विक्षेपण क्या है? ठीक है, जब प्रकाश किरण प्रिज्म से होकर गुजरेगी तो प्रिज्म से गुजरने के पश्चात जो श्वेत प्रकाश है वो सात वर्णों में विभक्त हो जाता है। कितने वर्णों में विभक्त हो जाता है? सात वर्णों में, जिसे वर्ण विक्षेपण कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? वर्ण विक्षेपण। ठीक है, तो आप पहले अपन डिफाइन वगैरह पढ़ लेते हैं। तो सूर्य का श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म सॉरी प्रिज्म से होकर गुजरता है तो प्रिज्म श्वेत प्रकाश को सात रंगों की पट्टी में विभक्त कर देता है, यानी सात रंगों में बांट देता है। ये सात रंग कौन से होते हैं दोस्तों? बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल, जिसको हम बेनीअहपीनाला बोल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, वैसे यहाँ पे बेजानी हपीनाला भी कह सकते हैं। ठीक है, प्रकाश के अवयवी वर्णों के इस बैंड को स्पेक्ट्रम कहा जाता है, यानी जो वर्ण का क्रम है उसी को ही क्या बोला जाता है? स्पेक्ट्रम कहा जाता है। प्रकाश के अवयवी वर्णों में विभाजन को ही विक्षेपण कहते हैं, अर्थात वर्ण विक्षेपण कहते हैं। ठीक है, सामने एक डायग्राम दिख रहा है आपको। ठीक है, जब प्रकाश किरण, श्वेत प्रकाश किरण, एक प्रिज्म, यहाँ पे दो प्रिज्म लिए हैं दोस्तों, एक प्रिज्म सीधा लिया है जिसको हमने प्रिज्म नंबर वन बोल देते हैं, इसको बोल देते हैं प्रिज्म नंबर टू। ठीक है, जब प्रकाश किरण ए प्रिज्म से गुजरती है, अगर हमें इसको हाइड कर लूँ, ठीक है, जैसे इस वाले पोर्शन को मैं क्या कर लेता हूँ, हाइड कर लेता हूँ, तो जैसे हाइड कर लिया मैंने, ठीक है, मैंने ये जो मार्क किया है <clears throat> ये इसको हाइड कर लिया मैंने। ठीक है, तो अब सिर्फ फर्स्ट प्रिज्म को देखोगे तो प्रकाश किरण कितने वर्णों में विभक्त होगी दोस्तों? सात वर्णों में विभक्त होगी श्वेत प्रकाश। अब एक प्रिज्म और, जिसे हम कैसा रखेंगे, उल्टा रखेंगे, मीन्स दोनों के फलक कैसे होने चाहिए, परस्पर समांतर होने चाहिए। ठीक है, यानी प्रिज्म वन और प्रिज्म दो, जो प्रिज्म टू है, दोनों का एक फ्लक्स इसका, एक फ्लक्स इसका, ये दोनों परस्पर कैसे हैं दोस्तों, समांतर है। ठीक है, जब समांतर है तो प्रकाश किरण, इसका काम है प्रकाश के वर्णों को सात वर्णों में विभक्त करना, और दूसरा क्या करेगा, वापस से उसको श्वेत प्रकाश में रूपांतरित करने का कार्य करेगा। ठीक है, ये प्रयोग किसने किया था? ये प्रयोग न्यूटन ने किया था। ठीक है, इसे यू न्यूटन का द्विप्रिज्म प्रयोग भी कहते हैं। ठीक है, तो प्रकाश किरण पहला प्रिज्म क्या करेगा, सात वर्णों में विभक्त कर देगा। दूसरा प्रिज्म क्या करेगा दोस्तों, इसे पुनः श्वेत प्रकाश में रूपांतरित कर देगा। तो अंत पर्यंत लास्ट में हमारे को जो प्रकाश किरण निकल के हमारे को मिलती है वो कैसी मिलेगी दोस्तों, श्वेत प्रकाश किरण मिलेगी। और एक चीज़ और होती है दोस्तों, जो आपतित प्रकाश किरण है श्वेत प्रकाश और जो निर्गत श्वेत प्रकाश किरण है, दोनों परस्पर समांतर होती है। दोनों परस्पर कैसी होती है, समांतर। अब वर्ण विक्षेपण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है, इससे संबंधित एक मिलीजुली परिघटना है जिसे कहा जाता है इंद्रधनुष। यह एक प्रकार की प्राकृतिक परिघटना है। तो दोस्तों आते हैं हम अगले टॉपिक पर, इंद्रधनुष। ठीक है, तो इंद्रधनुष कब बनता है, कैसे बनता है, ये देखिए दोस्तों इंद्रधनुष। ठीक है, स्लाइड को एक बार रोक लेते हैं हम। ठीक है, इंद्रधनुष ये फिर आ गया हमारा भाई साहब। अरे तू तो रुक जा थोड़ी देर, हमारे बच्चों पढ़ाई करने दे यार, तू चल क्लियर हो जा, हो गया क्लियर, ठीक है। अब आ जाओ भैया वापस अपने इंद्रधनुष बाबा जी पर। इंद्रधनुष वर्षा के पश्चात आकाश में जल के सूक्ष्म कणों में दिखाई देने वाला एक प्राकृतिक स्पेक्ट्रम है। यह वायुमंडल में उपस्थित जल की बूंदों द्वारा सूर्य के प्रकाश का परिक्षेपण के कारण प्राप्त होता है। इंद्रधनुष सदैव सूर्य के विपरीत दिशा में बनता है। इसका मतलब ये नहीं कि आप सूरज के पीछे चले गए, इसका तात्पर्य ये है कि जिस तरफ सूर्य होगा उसके विपरीत दिशा में ही हमेशा इंद्रधनुष बनेगा। ठीक है, इसको एक हम ये कह दें कि इसकी एक स्थिति को अपन दर्शाते हैं, आपको एक इमेजिनेशन बताता हूँ दोस्तों। आप सीधे खड़े हो, आपके पीछे सूर्य है, आपके सामने जस्ट अभी बरसात होकर रुक गई है या हल्की फुल्की बरसात हो रही है, सूर्य की तरफ का आसमान साफ होना चाहिए। ठीक है, जब सूर्य का प्रकाश उन जल की बूंदों से गुजरेगा तो गुजरने के पश्चात दो परिघटनाएं एक साथ होती है। एक तो होती है वर्ण विक्षेपण, कौन सी होती है दोस्तों? वर्ण विक्षेपण। अरे भाई साहब ये ये नई नई डिजाइन कैसे बन रही है, रुक रहे, हम्म, चलो ये हो गया। एक परिघटना होती है दोस्तों वर्ण विक्षेपण और दूसरी होती है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। कौन सी होती है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जिसे बोला जाता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ये दो परिघटनाएं होती है साथ में, तब इंद्रधनुष बनता है। ठीक है, अब देखिए आगे बात कर लेते हैं। जल की सूक्ष्म बूंदें छोटे प्रिज्म की भांति व्यवहार करती है। सूर्य के आपतित प्रकाश की ये बूंदें, सूर्य के आपतित प्रकाश को ये बूंदें अपवर्तित और विक्षेपित कर देती है। तत्पश्चात इनमें आंतरिक परिवर्तित करती है। अंततः जल की बूंद से बाहर निकलते समय प्रकाश पुनः अपवर्तित कर देती है। प्रकाश के परिक्षेपण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण विभिन्न वर्ण प्रेक्षक के नेत्रों तक पहुंचता है और उसे क्या दिखाई देता है? एक पूरा एक वर्णक्रम दिखाई देता है, यानी एक प्रकाश का एक स्पेक्ट्रम दिखाई देता है और उसी स्पेक्ट्रम को क्या बोला जाता है दोस्तों? इंद्रधनुष कहा जाता है। ठीक है, आई थिंक दैट ये टॉपिक आपका बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अब आते हैं हम अगले टॉपिक पर। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर एक डायग्राम शो कर रखा हमने। ठीक है, जहाँ पे एक बरसात की बूंद है, बरसात की बूंद में से जब सूर्य का प्रकाश प्रवेश करेगा तो सूर्य का प्रकाश यहाँ से प्रवेश किया, प्रवेश करने के बाद इस जगह पर देखिए अपन तीन पॉइंट डिनोट करते हैं, एक पॉइंट है वन, एक पॉइंट है टू और एक पॉइंट है थ्री। तो फर्स्ट पॉइंट में क्या हुआ, प्रकाश किरण जल की बूंद के अंदर प्रवेश कर गई। और सेकंड पॉइंट पे क्या हुआ दोस्तों, सेकंड पॉइंट पर प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन हुआ। मीन्स प्रकाश किरण जब दूसरे बिंदु पर टकराती है तो पुनः उसी माध्यम में लौट जाती है, ठीक है। मीन्स अपवर्तन की बजाय क्या हो रहा है यहाँ पर, परावर्तन हो रहा है। फिर ये पहुंच जाती है दर्पण के तीसरे बिंदु, सॉरी जल की बूंद के तीसरे बिंदु पर, और यहाँ जाने के बाद प्रकाश का पुनः क्या हो जाता है दोस्तों, अपवर्तन हो जाता है। तो एक चीज़ ध्यान रखने वाली है यहाँ पे, एक तो जब प्रकाश किरण जल जल की बूंदों में प्रवेश करी थी बिंदु एक पर, और दूसरा बिंदु था दोस्तों तीसरा बिंदु, इन दोनों बिंदुओं पर प्रकाश का अपवर्तन होता है, ठीक है। और दूसरा बिंदु है जहाँ पर प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। और मुझे ये बताइए दोस्तों कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन कौन से बिंदु पर हुआ, बिंदु नंबर दो पर, ठीक है। तो इससे संबंधित एक इम्पोर्टेंट डिफाइन है जिसे बोलते हैं हम क्रांतिक कोण। तो क्रांतिक कोण क्या होता है दोस्तों, इसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पर, तो बिंदु एक और बिंदु तीन पर क्या हुआ दोस्तों, अपवर्तन हुआ, बिंदु दो पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन हुआ। अब मुझे ये बताइए आप कि वर्ण विक्षेपण कौन से बिंदु पर शुरू होगा, बिंदु एक पर शुरू होगा या बिंदु दो पर शुरू होगा या बिंदु तीन पर शुरू होगा। तो वर्ण विक्षेपण दोस्तों तब शुरू होता है जब प्रकाश किरण अपवर्तित होती है। तो प्रकाश किरण का अपवर्तन कौन से बिंदु से शुरू हो गया था दोस्तों, बिंदु एक से। तो पहले बिंदु से ही जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है, अर्थात प्रकाश किरण का क्या होता है दोस्तों, अपवर्तन होता है, तब प्रकाश किरण सात वर्णों में विभक्त हो जाएगी। कौन सी प्रकाश किरण, श्वेत प्रकाश किरण। और श्वेत प्रकाश किरण कहाँ से आ रही है दोस्तों, सूर्य से आ रही है। तो सात वर्णों में विभक्त हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर देखो दो लाइनिंग से शो कर रखा है अपन ने, ठीक है। दूसरे बिंदु पर यह प्रकाश किरण क्या हो जाएगी, वापस से पूर्णांतिक परावर्तित हो जाएगी, और तीसरे बिंदु पर यह बाहर निकल जाएगी। और बाहर निकलने के बाद ऊपर वाला जो वर्ण होगा वो होगा लाल वर्ण, और नीचे वाला जो वर्ण होगा वो होगा बैंगनी वर्ण, ठीक है। तो ये क्या बना, एक इंद्रधनुष दिखाई देगा। और यहाँ पर क्या है ये दोस्तों, ये प्रेक्षक है, प्रेक्षक की आंख, भैंस की आंख नहीं, प्रेक्षक की आंख। तो देखने के बाद में उसको एक इंद्रधनुष दिखाई देता है। इंद्रधनुष का ऊपर वाला कर्ण जो वर्ण है वो कौन सा है, लाल है, नीचे वाला वर्ण कौन सा है, बैंगनी। और इस इंद्रधनुष को प्राथमिक इंद्रधनुष बोला जाता है।
जब जल की बूंदों में प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन केवल और केवल एक बार हो, उसके द्वारा बनने वाला इंद्रधनुष प्राथमिक इंद्रधनुष कहलाता है। ठीक है, ऐसे एक होता है द्वितीयक इंद्रधनुष जो प्राथमिक इंद्रधनुष के नीचे बनता है। ठीक है, उसमें प्रकाश का दो बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। कितनी बार होता है? दो बार होगा तो द्वितीयक इंद्रधनुष बनता है। क्या बनता है? द्वितीयक इंद्र, चलो मान लिया इंद्रधनुष, ठीक है, जिसे rainbow बोलते हैं अंग्रेजी में, द्वितीयक इंद्रधनुष, जिसमें प्रकाश किरण का कितनी बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जल की बूंदों में? दो बार होता है। और प्राथमिक इंद्रधनुष में जल की बूंदों में सूर्य के प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कितनी बार होता है? एक बार होता है। ठीक है, तो ये तो प्राथमिक इंद्रधनुष में एक बार, द्वितीयक इंद्रधनुष में दो बार। ठीक है, स्लाइड को क्लियर कर देते हैं दोस्तों। आइए अब बात करते हैं वर्णकों के क्रम को याद करने की जो ट्रिक है वो क्या है? VIBGYOR. क्या है? VIBGYOR. VIBGYOR के अंदर वी मतलब होता है वायलेट, ठीक है, दूसरा है आई, आई मतलब होता है इंडिगो, क्या होता है? इंडिगो। तीसरा है बी, बी मतलब होता है ब्लू, ठीक है, ऊपर ही लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। फिर है जी, जी का मतलब होता है ग्रीन, ठीक है, ग्रीन के बाद है या वाई, वाई मतलब होता है येलो, येलो, येलो मतलब पीला, ठीक है। ओ, ओ यानी ऑरेंज, ऑरेंज मतलब नारंगी, ठीक है। और लास्ट में आर, आर मतलब होता है रेड, ठीक है। तो इसको VIBGYOR कहा जाता है और हिंदी में इसको बेनीअहपीनाला, मैं लिख देता हूँ बे नी आ ह पी ना, और लाल के लिए हो जाएगा रेड, ठीक है। तो बे नी आ ह पी नाला, और इंग्लिश में क्या हो जाएगा? VIBGYOR, V I B G Y O R, ठीक है। स्लाइड को बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ मैं, ठीक है। अब आ जाते हैं हम यहाँ पे, किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात प्रकाश के विभिन्न वर्ण आपतित किरण के सापेक्ष अलग अलग कोण पर झुकते हैं, यानी इनका जो विचलन कोण होता है वो सबके लिए कैसा होता है दोस्तों? अलग अलग होता है, ठीक है। सबसे कम विचलन कोण होता है रेड का, क्योंकि लाल कलर का या लाल वर्ण की जो चाल होती है वो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में सबसे ज़्यादा होती है, और ब्लू की सबसे कम होती है। तो सबसे ज़्यादा विक्षेपण किसका होगा? जिसकी चाल सबसे कम होगी उसका विक्षेपण उतना ही ज़्यादा होगा, और जिसकी चाल जितनी ज़्यादा होगी उसका विक्षेपण उतना ही कम होगा। तो विक्षेपण आ तो रेड के लिए जो चाल है वो ज़्यादा है और ब्लू के लिए चाल क्या है, कम होती है, ठीक है। इसलिए चाल जिसकी ज़्यादा है उसके लिए विचलन कोण क्या होगा, कम होगा, और ब्लू के लिए विचलन कोण कैसा होगा दोस्तों, ज़्यादा होगा, ठीक है। विचलन को वी लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, समझ में आ गया होगा कंसेप्ट। तो लाल वर्ण की चाल अधिक होती है इसलिए विचलन कोण कम होता है। ब्लू यानी बैंगनी वर्ण की चाल न्यूनतम होती है इसलिए विक्षेपण कैसा होता है, विचलन कैसा होता है, सर्वाधिक होता है, ठीक है दोस्तों। अगले पॉइंट पर आते हैं। लाल प्रकाश सबसे कम झुकता है और बैंगनी प्रकाश सबसे अधिक झुकता है, ठीक है। समझ में आ गया दोस्तों ये पॉइंट। अब आ जाते हैं हम, एक डायग्राम देख लो दोस्तों। सबसे कम झुका कौन, रेड, लाल कलर सबसे कम झुका, इसलिए सबसे कम विक्षेपण होगा, ठीक है। और सबसे ज़्यादा विक्षेपण किसमें होगा दोस्तों, बैंगनी वर्ण के अंदर। तो ये मैंने विक्षेपण के लिए एक दोनों कोण बना दिए दोस्तों, ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए। तो लाल का विचलन कोण सबसे कम है और बैंगनी का विचलन कोण सबसे ज़्यादा है, ठीक है। अगले पॉइंट पर आते हैं। आइजैक न्यूटन ने सर्वप्रथम सूर्य के प्रकाश का स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए कांच के प्रिज्म का उपयोग किया था। एक दूसरा समान प्रिज्म उपयोग करके उन्होंने श्वेत प्रकाश के, चलो मैं इसको अंडरलाइन भी कर देता हूँ। आइजैक न्यूटन ने सर्वप्रथम सूर्य के प्रकाश का स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए कांच के प्रिज्म का उपयोग किया था। एक दूसरा समान प्रिज्म उपयोग करके उन्होंने श्वेत प्रकाश के स्पेक्ट्रम के वर्णों को और विभक्त करने का प्रयत्न किया, परंतु उन्हें और अधिक वर्ण नहीं मिल पाए। फिर उन्होंने एक दूसरा सम प्रिज्म यानी सेम एक जैसा रखा, पहले प्रिज्म के सापेक्ष उल्टा रखा, जिसके बारे में अपन पहले डिस्कस कर चुके हैं। उन्होंने देखा कि दूसरे प्रिज्म से श्वेत प्रकाश किरण पुंज निर्गत हो रहा है। इसे न्यूटन इससे न्यूटन ने यह निष्कर्ष निकाला कि सूर्य का प्रकाश सात वर्णों से मिलकर बना होता है, यानी सात वर्णों विभक्त हुआ और सात वर्णों को वापस समाहित करके उन्होंने श्वेत प्रकाश प्राप्त कर लिया। तो इससे सिद्ध होता है कि जो सूर्य का प्रकाश है वो सात वर्णों से मिलकर बना होता है। कितने वर्णों से मिलकर बना होता है? सात वर्णों से। अब बात करते हैं वर्ण विक्षेपण। इन चीज़ों से संबंधित कुछ परिभाषाएं हैं दोस्तों जो एग्जाम में पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं इनके, ठीक है। तो तीसरा पॉइंट भी मान लीजिए आप, प्राकृतिक परिघटनाओं के अंदर अग्रिम सूर्योदय और विलंबित सूर्योदय। ध्यान समझना है इसको, अग्रिम सूर्योदय तथा विलंबित सूर्यास्त। वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण सूर्य हमें वास्तविक सूर्योदय से लगभग दो मिनट पहले दिखाई देता है और वास्तविक सूर्यास्त के बाद भी दो मिनट तक दिखाई देता है, ठीक है। तो इसे यानी दो मिनट पहले दिखाई दे रहा है, इसे बोलते हैं अग्रिम सूर्योदय, और दो मिनट बाद तक भी दिखाई देता है तो इसे बोलते हैं विलंबित सूर्यास्त। तो ये क्यों होता है? जब प्रकाश किरण सूर्य से, जो सूर्य का प्रकाश है वो वायुमंडल में प्रवेश करता है, तो वायुमंडल में प्रवेश करने के कारण जैसे ही प्रवेश करता है तो कौन सी परिघटना होती है दोस्तों? वो परिघटना होती है प्रकाश का अपवर्तन। तो अपवर्तन के कारण ही हमें विलंबित सूर्यास्त और अग्रिम सूर्योदय दिखाई देता है। तो जब इसका कारण पूछा जाए दोस्तों, आपको सीधा ही लिखना है प्रकाश के अपवर्तन के कारण। अगले पॉइंट पर आते हैं दोस्तों, तारों की आभासी स्थिति। आपको पता है तारे टिमटिमाते हैं आसमान के अंदर, क्या ये वास्तव में ऐसा होता है? नहीं दोस्तों, तारों का प्रकाश जो होता है वो एक समान होता है, परंतु जब सूर्य का जो सॉरी सूर्य भी एक तारा ही है, अपन सूर्य भी कह सकते हैं, पर सूर्य क्या बहुत ज़्यादा नज़दीक है, इसलिए हमें सूर्य टिमटिमाता हुआ नहीं दिखाई देता और तारे हमारी पृथ्वी से कई असंख्य प्रकाश वर्ष दूर है। ठीक है, तो जब उनसे आने वाला प्रकाश वायुमंडल में प्रवेश करता है तो वायुमंडल के पश्चात पृथ्वी के पृष्ठ पर पहुंचने तक तारे का प्रकाश निरंतर अपवर्तित होता है, क्योंकि वायुमंडल में बहुत सारी परतें हैं दोस्तों, उन परतों के अंदर प्रकाश का निरंतर अपवर्तन होता रहता है, जिस कारण हमें तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं, अर्थात प्रतीत होते हैं। वायुमंडलीय अपवर्तन उसी माध्यम में होता है जिसका क्रमिक परिवर्ती अपवर्तनांक हो, क्योंकि सब लेयर का जो अपवर्तनांक है वो कैसा है, अलग अलग होता है। ठीक है, क्योंकि वायुमंडल में तारे के प्रकाश को अभिलंब की ओर झुका रहता है, अतः क्षैतिज के निकट से देखने पर कोई तारा अपनी वास्तविक स्थिति से कुछ ऊंचाई पर प्रतीत होता है। और एक चीज़ ये भी कह सकते हैं कि जो तारा है वो अपनी वास्तविक स्थिति से विचलित प्रतीत होता है। ठीक है दोस्तों, तो तारों की भी आभासी स्थिति हमें दिखाई देती है, वास्तविक स्थिति हमें नहीं दिखाई देती है। और इसीलिए आप ये भी कह सकते हो कि अपवर्तन के कारण जो विलंबित सूर्य, देखो दो चीज़ें थी, ठीक है, एक तो था अग्रिम सूर्योदय और दूसरा था विलंबित सूर्यास्त, तो ये दोनों भी इसी कारण ही होते हैं। ठीक है, आप ये मान सकते हो ये पृथ्वी है, सॉरी एक सेकेंड, ये पृथ्वी है, पृथ्वी पर हमारे ये भाई साहब बैठे हैं, तो मैं थोड़ा एक बार इसको स्लाइड को क्लियर कर देता हूँ, इसको रोक लेते हैं अपन। ये भाई साहब हमारे पृथ्वी पर खड़े हैं और ये पृथ्वी का वायुमंडल है। क्या है ये? पृथ्वी का वायुमंडल। सूर्य से आने वाला प्रकाश इसमें प्रवेश किया, परंतु जब प्रेक्षक तक वह प्रकाश पहुंचा तो वो अपवर्तित हुआ, मतलब विचलित होकर पहुंचा। विचलित होने के पश्चात हमारे पास तो ये वाला प्रकाश पहुंच रहा है, तो जब इसके प्रकाश के पथ को पीछे बढ़ाओगे तो यह तार सूर्य की एक आभासी स्थिति होगी। वास्तव में सूर्य कहाँ था? ए पोजीशन पे था, और बाद में हमें कौन सी पोजीशन पे दिखाई दे रहा है? बी पोजीशन पर। इसी कारण इसी बीच में जो डिफरेंस होता है सूर्योदय सूर्योदय के समय, मीन्स जब सूर्य उदय होता है तो कितने मिनट का डिफरेंस होता है यहाँ पर? दो मिनट का डिफरेंस होता है। कितने मिनट का होता है? दो मिनट का। और यही डिफरेंस सूर्यास्त के समय भी होता है। ठीक है, और यही पर हम तारों की आभासी स्थिति वाला कारण भी बोल सकते हैं। अगर हमें एक सीधा सा छोटा उत्तर लिखना है तो वो उत्तर क्या है? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट पर आते हैं हम, वायुमंडलीय अपवर्तन। ठीक है, चलो तो वायुमंडलीय अपवर्तन को पढ़ते हैं दोस्तों। वायुमंडलीय अस्थिरता के कारण प्रकाश का अपवर्तन वायुमंडलीय अपवर्तन कहलाता है, क्योंकि वायुमंडल में विभिन्न परतें हैं दोस्तों, सबका अपवर्तनांक अलग अलग होता है, क्योंकि कोई माध्यम सघन है तो कोई माध्यम विरल है, इसे वायुमंडलीय अपवर्तन कहते हैं। ठीक है, वायुमंडलीय अपवर्तन के कौन कौन से प्रभाव है दोस्तों? ठीक है, पहला है तारों का टिमटिमाना, ठीक है, जिसके बारे में अपन चर्चा कर चुके हैं। दूसरा है अग्रिम सूर्योदय तथा विलंबित सूर्यास्त, जिसके बारे में भी हम चर्चा कर चुके हैं। तीसरा दोस्तों तारों का वास्तविक स्थिति से कुछ ऊंचाई पर प्रतीत होना, तीसरे पॉइंट को भी हम डिस्कस कर चुके हैं। चौथा पॉइंट है गर्म वायु से होकर देखने पर वस्तु का आभासी स्थिति का परिवर्तन होना। आपने कभी दोस्तों हलवाई को देखा है? हलवाई जरूर नहीं वो हलवा बना रहा हो, कुछ भी गुलाब जामुन पूड़िया वगैरह, तब वो तल रहा होता है तो उसके ऊपर की जो भाप होती है, भाप होती है, ठीक है, उसमें से जब आर पार देखते हो तो सामने वाली वस्तु कैसी दिखती है आपको? हिलती हुई प्रतीत होती है। तो वो क्यों हुआ दोस्तों? क्योंकि जब उसमें से वाष्प बाहर निकल रही थी, भाप बाहर निकल रही थी, तो वायु में वो भाप प्रवेश करती है और अलग अलग प्रकार के अपवर्तनांक क्रिएट होते हैं और हमें सामने वाली वस्तु से आने वाला प्रकाश क्या होता है, वो बार बार विचलित होकर हमारे नेत्र तक पहुंचता है। तो हमें वह वस्तु कैसी दिखाई देती है? हिलती हुई प्रतीत होती है, या थोड़ी सी दूसर प्रवृत्ति की दिखाई देगी या धुंधली दिखाई देती है। तो उसका मुख्य कारण क्या है? अपवर्तन का परिवर्तित होना। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट पर आते हैं हम। पॉइंट नंबर वन दिया है हमारे को, ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, थोड़ा सा जूम कर देते हैं अपन। ठीक है, क्लियर दिख रहा होगा दोस्तों आपको। भाई साहब कहाँ चले गए आप? चलो ये रहे। ये लाइट डिम कैसे हो गई भाई साहब? ओके, अब नहीं होगी, ठीक है, कभी कभी हो जाती है। हम्म तो आ जाते हैं दोस्तों पहले पॉइंट पर। आग के तुरंत ऊपर की वायु अपने ऊपर की वायु को वायु की तुलना में गर्म होती है। गर्म वायु अपने ऊपर की ठंडी वायु की तुलना में कम सघन होती है। ठीक है दोस्तों, यानी गर्म वायु क्या होती है? विरल होती है, और ठंडी वायु कैसी होती है? सघन होती है। इसका अपवर्तनांक ठंडी वायु की अपेक्षा थोड़ा कम होता है, क्योंकि अपवर्तनांक माध्यम या वायु की भौतिक अवस्थाओं अवस्था स्थिर नहीं है। ठीक है, बिकॉज जब ठंडी वायु होती है तो ठंडी वायु में क्या होती है दोस्तों? जल की मात्रा अधिक होती है और गर्म वायु में जल की मात्रा कम होती है। इसलिए गर्म वायु से होकर देखने पर वस्तु की आभासी स्थिति परिवर्तित होती है। ठीक है दोस्तों, अब आ जाते हैं अगले पॉइंट पर, तारों का टिमटिमाना। दूर स्थित तारा हमें प्रकाश के स्रोत के समान प्रतीत होता है, चूंकि तारों से आने वाला प्रकाश किरण का पथ थोड़ा थोड़ा परिवर्तित होता है, अतः तारों की आभासी स्थिति विचलित होती रहती है तथा आंखों में प्रवेश करने वाला तारों का प्रकाश की मात्रा झिलमिल होती रहती है। यानी प्रकाश की मात्रा क्या होती रहती है दोस्तों, परिवर्तित होती रहती है, जिसके कारण कोई तारा कभी चमकीला प्रतीत होता है तो कभी धुंधला प्रतीत होता है, जो कि टिमटिमाहट का ही एक प्रभाव है। ठीक है दोस्तों, अच्छे से क्लियर हुआ हुआ होगा ये पॉइंट आपको। ठीक है, अब बात करते हैं हम अगली हेडिंग की। ठीक है, प्रकाश का प्रकीर्णन। ठीक है, प्रकाश का प्रकीर्णन, जिससे एक इंपॉर्टेंट डिफाइन निकल कर आती है दोस्तों, टिंडल प्रभाव। ठीक है, जब कोई प्रकाश किरण का पुंज वायुमंडल के महीन कणों जैसे धुआं, जल की सूक्ष्म बूंदें, धूल के निलंबित कण तथा वायु के अणुओं से टकराता है तो उस प्रकाश पुंज का मार्ग दिखाई देने लग जाता है। कोलाइडल कणों के द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन की घटना टिंडल प्रभाव कहलाती है। ठीक है, आपको मैं थोड़ा सा इसको ये प्रभाव दिखाता हूँ दोस्तों। आपने देखा होगा कि मकान के झरोखों में से, यानी खिड़कियाँ, खिड़की के ऊपर झरोखे होते हैं, वहाँ पे प्रकाश जैसे प्रवेश करता है अंदर दिन के टाइम में। ठीक है, लगभग आप सुबह दस से लेकर आप ये मान सकते हो कि तीन चार बजे तक, तो जब वो प्रकाश किरण बिल्कुल एक महीन सा प्रकाश निकलता है तो हमें प्रकाश का पथ पूरा दिखाई देने लग जाता है। ठीक है, इसको अपन एक दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। ठीक है, एक पात्र लीजिए आप, एक पात्र में जल भरिए, जल में आप धूल मिट्टी के कण वगैरह ये चीज़ भरिए। जब उस पर आप टॉर्च को जब उस पर आपतित करते हैं दोस्तों, तो टॉर्च का जो प्रकाश का पथ है वो पूरा दिखाई देने लगता है। यह प्रकाश किरण फैलता हुआ दिखाई देगा आपको। ठीक है, प्रकाश का पथ, और हमें प्रकाश का पूरा पथ दिखाई देता है। और इसी प्रभाव को हम टिंडल प्रभाव कहते हैं, जिसे रमन इफेक्ट भी कहा जा सकता है दोस्तों। क्या बोलते हैं? रमन इफेक्ट या रमन प्रभाव। ठीक है, उदाहरण एक, जब किसी धुएं से भरे कमरे में किसी सूक्ष्म छिद्र से कोई पतला प्रकाश किरण पुंज प्रवेश करता है तो हमें टिंडल प्रभाव दिखाई देता है दोस्तों। दूसरा है, जब किसी घने जंगल के वितान से सूर्य का प्रकाश गुजरता है तो भी टिंडल प्रभाव को देखा जा सकता है। ठीक है दोस्तों, और प्रकाश के प्रकीर्णन से संबंधित एक बहुत महत्वपूर्ण नियम है जिसे बोलते हैं रेले का नियम। क्या बोलते हैं दोस्तों? रेले का नियम। अब रेले का नियम क्या होता है दोस्तों, इसकी चर्चा कर लेते हैं हम। देखिए दोस्तों, रेले का नियम यानी किसी भी वर्ण का प्रकीर्णन, किसी भी वर्ण का प्रकीर्णन उस वर्ण की तरंगदैर्ध्य की चतुर्थ घात, ध्यान रहे दोस्तों, किसी भी वर्ण का, मैं इसको साथ बोल रहा हूँ, उसको लिखूंगा भी, किसी भी वर्ण का प्रकीर्णन उस प्रकाश के तरंगदैर्ध्य की चतुर्थ घात के, तरंगदैर्ध्य को लिखा जाता है दोस्तों लैम्डा से, चतुर्थ घात मतलब उसकी पावर कितनी होनी चाहिए, चार होनी चाहिए, चतुर्थ घात के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो व्युत्क्रमानुपाती के लिए क्या होता है दोस्तों, one upon lambda by four. Means किसी भी वर्ण का प्रकीर्णन व्युत्क्रमानुपाती होता है लैम्डा की घात चार के, जिसे हम रेले का नियम कहते हैं। इसका शाब्दिक अर्थ बताता हूँ दोस्तों, ये तो मैथमेटिकल फॉर्म हो गई, अब इसका कंसेप्चुअल मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग ये है दोस्तों कि तरंग दैर्ध्य जितना कम होगा उस वर्ण का प्रकीर्णन उतना ही अधिक होगा। और कितने घातांक से अधिक होगा, चौथी घात से अधिक होगा। यानी कि ये देख लो आप, अगर लैम्डा का मान दो मीटर है तो उसकी फोर्थ पावर निकालो दोस्तों, क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, यानी सिक्सटीन इफेक्ट करेगा दोस्तों यहाँ पे, यानी सिक्सटीन वैल्यू कम में आएगी। इतना उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, उतना उसके व्युत्क्रमानुपाती होगा। मीन्स लैम्डा जितना कम होगा, यानी तरंग दैर्ध्य किसी वर्ण का जितना कम होगा उसका प्रकीर्णन उतना ही अधिक होगा। तो दोस्तों यहाँ हम बात कर सकते हैं रेड का जो तरंग दैर्ध्य होता है वो दोस्तों, रेड का जो लैम्डा होता है वो सर्वाधिक होता है, और बैंगनी वर्ण जिसको अपन वी से लिखते हैं उसका लैम्डा कैसा होता है दोस्तों, न्यूनतम होता है। ठीक है, यहाँ पे मैंने एरो से इंडिकेट किया है, एरो बता रहा है कि मैक्सिमम और डाउन एरो बता रहा है यहाँ पे मिनिमम। तो लैम्डा जब मिनिमम होगा, ठीक है, रेड का लैम्डा मैक्सिमम होता है और वॉयलेट यानी बैंगनी का लैम्डा मिनिमम होता है। तो बताइए दोस्तों प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा किसका होगा? तो दोनों में से तरंग दैर्ध्य किसका कम है दोस्तों, वॉयलेट का यानी बैंगनी का, इसलिए बैंगनी वर्ण का जो प्रकीर्णन होगा वो सर्वाधिक होगा। और लाल वर्ण के लिए तरंग दैर्ध्य कैसा है दोस्तों, सर्वाधिक है, तो लाल वर्ण का प्रकीर्णन न्यूनतम होगा। तो यही रेले का नियम है। ठीक है, यहाँ पे लैम्डा क्या है, प्रकाश का तरंग दैर्ध्य है, प्रकाश किरण का तरंग दैर्ध्य है। प्रकीर्णित प्रकाश का वर्णन प्रकीर्णित न करने वाले कणों के आकार पर भी निर्भर करता है दोस्तों। ठीक है, एक निश्चित आकार होता है उस पर निर्भर करता है। अत्यंत सूक्ष्म कण मुख्य रूप से नीले प्रकाश को प्रकीर्णित करते हैं। बड़े आकार के कण अधिक तरंग दैर्ध्य के प्रकाश को प्रकीर्णित करते हैं। यदि प्रकीर्णित करने वाले कण का साइज बहुत बड़ा है तो प्रकीर्णित प्रकाश श्वेत भी प्रतीत हो सकता है। ठीक है, इसका मैं मतलब समझाता हूँ आपको दोस्तों, ठीक है, ध्यान से समझना इसको। अगर ये देखिए प्रकाश किरण जो होता है ये प्रकाश का पुंज है। प्रकाश किरण का तरंग दैर्ध्य होता है दोस्तों 380 नैनोमीटर से 780 नैनोमीटर। ये भाई साहब बीच में आ गया, अरे मत कर मत कर मत कर, या 380 नैनोमीटर से 780 नैनोमीटर। ये पूरी वैल्यू किसमें है दोस्तों, नैनोमीटर के अंदर है, ठीक है। अगर प्रकाश देखो, ये एक कण है, एक बहुत छोटा कण है, तो यहाँ पर ज़्यादा तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश निकलने वाला है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर प्रकाश पुंज को प्रवेश किया दोस्तों, एक बार मैं इसको एक ब्लैंक पेज देखें दोस्तों, इसके लिए कुछ थोड़ा सा जगह मिल जाए हमारे को, ताकि इसको थोड़ा ढंग से डिस्क्राइब कर दें हम। ये रहा, ठीक है ठीक है ठीक है। अब हम ये प्रकाश किरण आपतित हुई दोस्तों, अगर कण छोटा है, ठीक है, और इसका जो तरंगदैर्ध्य है वो कितना है दोस्तों, 380 नैनोमीटर से 780 नैनोमीटर। ये किसका तरंगदैर्ध्य होता है दोस्तों, श्वेत प्रकाश का तरंगदैर्ध्य परास होता है। तो छोटा कण है तो यहाँ से पास हो जाएगी लाइट दोस्तों, ये वाली ये रोक लेगा, या तो ब्लॉक हो गया, इसका तो ये अवशोषण कर लिया। तो यहाँ पर जितना कण छोटा होगा उतना ज़्यादा तरंगदैर्ध्य वाला प्रकाश बाहर निकलेगा। तो बाहर निकलने वाला प्रकाश कौन सा था दोस्तों, ये वाला, इतना भाग निकलेगा। तो जितना ज़्यादा छोटा होगा ये उतना ही बड़ा होता जाएगा, अगर ये और ज़्यादा छोटा हो जाता है तो ये और ज़्यादा हो जाएगा, तरंगदैर्ध्य उतना ही अधिक होता रहेगा, ठीक है। तो जितने छोटे होंगे कण तो उतने ही अधिक यानी नीले प्रकाश को प्रकीर्णित करता है, और बड़े आकार का कण होता है तो अधिक तरंगदैर्ध्य वाले प्रकाश को प्रकीर्णित करता है, ठीक है। और बात कर लेते हैं अपन तीसरे पॉइंट की। तीसरे पॉइंट में क्या है दोस्तों, अगर प्रकाश किरण का आकार या प्रकाश का जो कण है वो बहुत बड़ा हो, तो अब जैसे प्रकाश कौन सा आया दोस्तों, श्वेत प्रकाश आ रहा था, श्वेत प्रकाश ये आया, ये इसकी परास मान लेते हैं दोस्तों, ये इससे टकराने के बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, वापस से परावर्तित हो जाएगा। क्या हो गया दोस्तों, परावर्तित हो गया। तो ये भी रेले के नियम के अंदर ही आता है दोस्तों। चलो अब बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की, ठीक है। खतरे के संकेत का रंग, जितने भी आपके वार्निंग वाले सिंबल्स होते हैं वो कौन से रंग के होते हैं दोस्तों, लाल रंग के होते हैं। क्यों रखा जाता है दोस्तों, क्योंकि लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, ठीक है, इसलिए लाल रंग रखा जाता है। <clears throat> सॉरी, खतरे का संकेत प्रकाश लाल रंग का होता है। लाल रंग कोहरे धुएं में सबसे कम प्रकीर्णित होता है, इसलिए इसे अधिक दूरी से भी देखा जा सकता है। स्वच्छ आकाश का रंग नीला क्यों होता है दोस्तों, जब प्रकाश, सूर्य का प्रकाश जैसे ही वायुमंडल के कणों से गुजरता है, ठीक है, तो गुजरने के बाद में किसका प्रकीर्णन होगा दोस्तों, जिसका तरंगदैर्ध्य सबसे कम है उसका प्रकीर्णन सर्वाधिक होता है। और सबसे कम प्रकीर्णन किसका होगा, तरंगदैर्ध्य किसका दोस्तों, बैंगनी वर्ण का, बेनीअहपीनाला, तो बैंगनी और नीला, इनका तरंग दैर्ध्य कैसा है दोस्तों? सबसे कम है। तो सबसे ज़्यादा प्रकीर्णन कौन से वर्ण का होगा? नीले और बैंगनी वर्ण का। और नीला बैंगनी मिक्सअप होकर अपनों को कैसा दिखाई देता है? आसमानी दिखाई देता है, जिसे हम नीला भी कह सकते हैं। ठीक है, वायुमंडल के कणों में अत्यंत सूक्ष्म कणों का आकार दृश्य प्रकाश की तरंगदैर्ध्य के प्रकाश की अपेक्षा छोटा होता है। ये कण तरंगदैर्ध्य के प्रकाश को प्रकीर्णित करने में अधिक प्रभावी होते हैं। लाल वर्ण के प्रकाश की तरंगदैर्ध्य नीले प्रकाश की अपेक्षा 1.8 गुनी होती है। अतः जब सूर्य का प्रकाश वायुमंडल से गुजरता है तो वायु के सूक्ष्म कण लाल रंग की अपेक्षा नीले रंग का अधिक प्रबलता से प्रकीर्णन करते हैं और प्रकीर्णित हुआ नीला प्रकाश हमारे नेत्रों में प्रवेश करता है। इसलिए हमें आसमान कैसा दिखाई देता है दोस्तों? नीला दिखाई देता है। ऊंचाई पर उड़ने वाले यात्रियों को आकाश काला क्यों प्रतीत होता है दोस्तों? क्योंकि इतनी ऊंचाई पर प्रकीर्णन सुस्पष्ट नहीं होता है। तो कुछ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को अपन ने डिस्कस किया दोस्तों। ठीक है, और भी कुछ क्वेश्चंस हैं उनको भी डिस्कस कर देते हैं। ठीक है, हम्म, क्या है दोस्तों? बादल सफ़ेद क्यों प्रतीत होते हैं? अब देखिए दोस्तों, बादल काले भी होते हैं और बादल सफ़ेद भी होते हैं। जब कोई बादल सफ़ेद कब दिखाई देगा? जब सूर्य का प्रकाश उससे टकराकर वापस आपके नेत्रों में आ जाएगा, तब तो वो बादल कैसा दिखाई देगा? सफ़ेद दिखाई देगा। और बादल काला कब दिखाई देगा? जब प्रकाश किरण प्रवेश करने के पश्चात हमारी तरफ वापस ना लौटे। ठीक है, तो देख लीजिए अपन इसको आंसर को पढ़ लेते हैं दोस्तों। <clears throat> सॉरी, बादल सूक्ष्म पानी की बूंदों से बने होते हैं। ये सूक्ष्म बूंदों का आकार दृश्य किरणों की तरंगदैर्ध्य की सीमा से अधिक होता है, इसलिए जब श्वेत प्रकाश इन कणों से टकराती है तो सभी दिशा में परावर्तित या प्रकीर्णित हो जाती है, क्योंकि श्वेत प्रकाश के सभी रंग परावर्तित या प्रकीर्णित अधिक समान रूप से होते रहते हैं, यानी अधिकतम समान रूप से होते रहते हैं, इसलिए हमें श्वेत प्रकाश दिखाई देता है। सीधा सीधा फंडा है दोस्तों, परावर्तित हो जाता है। ठीक है, इसलिए हमें कैसा दिखाई देता है? बादल सफ़ेद दिखाई देता है। अब बात करते हैं ग्रह क्यों नहीं टमटमाते हैं दोस्तों। ठीक है, ग्रह क्यों नहीं टिमटिमाते हैं? तारों की अपेक्षा पृथ्वी के काफ़ी नज़दीक होते हैं, इसलिए प्रकाश का बड़ा स्रोत माना जाता है। यदि ग्रह की प्रकाश के बिंदु स्रोत का संग्रह माने हम, ऐसे मान लेते हैं बहुत सारे बिंदु स्रोत हो, तो प्रत्येक स्रोत द्वारा हमारे आँखों में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा में कुल परिवर्तन का औसत मान शून्य होता है। इस कारण ग्रह टिमटिमाते हुए नहीं प्रतीत होते हैं। यानी सीधा सीधा कंसेप्ट है दोस्तों, ग्रह का है हमारे सबसे नज़दीक है। अगर हम बात करें तारों की तुलना में तो ग्रह अधिक नज़दीक है। कौन से ग्रह? सौरमंडल वाले ग्रह। ठीक है, हमारे सौरमंडल के ग्रह सूर्य और अन्य तारों की अपेक्षा अधिक नज़दीक है। जब सूर्य का प्रकाश उनसे टकराकर हमारे पास में आता है तो एक बहुत बड़ा प्रकाश पुंज हमारे नेत्र तक पहुंच रहा होता है। ठीक है, इसलिए हमें ग्रह टिमटिमाते हुए नहीं दिखाई देते हैं। ठीक है, क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रकाश का स्रोत बन जाता है वो।
ठीक है, हमें चांद भी, चंद्रमा भी टिमटिमाता हुआ नहीं दिखाई देता, क्योंकि ग्रहों की तुलना में चंद्रमा भी अधिक पास में है। ठीक है, तो चंद्रमा भी एक प्रकाश के एक बड़े स्रोत की भांति व्यवहार करता है, इसलिए वो भी हमें टिमटिमाता हुआ प्रतीत नहीं होता है। चंद्रमा भी बिल्कुल सुस्पष्ट दिखाई देता है, ग्रह भी हमें सुस्पष्ट दिखाई देते हैं जब उनको टेलीस्कोप से देखा जाता है। ठीक है, सूर्य भी हमें टिमटिमाता हुआ नहीं दिखाई देता, क्योंकि सूर्य भी हमारा पृथ्वी के, पृथ्वी का एक निकटतम तारा होता है। समझ में आया दोस्तों? तो I have, I hope so that आपको पूरे टॉपिक्स बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे दोस्तों। ठीक है, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल पर बने रहिए और साथ के साथ ही कोई डाउट है आपका दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। Thank you so much friends, take care, bye.